तो चलिए, स्वागत है सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में। जैसे कि आज की ये जो वीडियो है वो आप लोग थंबनेल देख चुके होंगे कि किस टॉपिक पे होने वाली है, यानी कि Icds विभाग के तरफ से एक लेटर जारी किया गया है, जिस लेटर में आप लोगों को पोषाहार से संबंधित एक नया नियम लगाया गया है। यानी कि आप लोग जो पहले पोषाहार का नियम आप लोग चलाते थे, यानी जिस प्रकार से आपको पोषाहार का पैसा और पोषाहार दिया जाता था, वो नियम अब यहाँ पे नए साल में यानी 1 जनवरी 2023 से आप लोगों का पोषाहार का जो भी नया नियम है वो लागू होने वाला है। तो आप लोगों के लिए ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। वीडियो को आप लोग पूरा ज़रूर देख लीजिएगा कि 1 जनवरी 2023 से जो पोषाहार का नया नियम है वो किस प्रकार से लागू होने वाला है, किन लाभार्थियों को पोषाहार मिलेगा, किन लाभार्थियों को पोषाहार नहीं दिया जाएगा, इससे संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण लेटर जारी कर दिया गया है। देखिए, ये जो लेटर है वो बिहार सरकार Icds निदेशालय की तरफ से जारी किया गया है। ठीक है, यहाँ पे आप लोग डेट देख पाएंगे 12/12/2022, यानी कि ये एकदम लेटेस्ट अपडेट है, जिसकी संचिका संख्या है 6205। और इस लेटर को जारी करने वाले हैं निदेशक Icds निदेशालय बिहार पटना। ये जो लेटर है वो बिहार पटना से जारी किया गया है और किनको जारी किया गया है तो यहाँ पे देख पाएंगे सभी जिला प्रोग्राम पदाधिकारी एवं सभी बाल विकास परियोजना पदाधिकारी, यानी कि बिहार में जितने भी डीपीओ एवं सीडीपीओ हैं उनको ये पत्र जारी किया गया है। और बिहार के जितने भी आंगनबाड़ी केंद्र हैं उन सभी आंगनबाड़ी केंद्रों पर ये नियम लागू होने वाला है। आइए इस लेटर का जो महत्वपूर्ण विषय है वो मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए लिखा गया है, आंगनबाड़ी केंद्र अंतर्गत पोषक क्षेत्र के छूटे हुए लाभार्थी, लाभार्थी कौन-कौन से हैं, 0 से 6 साल के बच्चे, गर्भवती महिला एवं धात्री महिला का poshan tracker एप्लीकेशन में 100% आधार सत्यापित कराने के संबंध में। इससे पहले भी आप लोग देखे होंगे कि जो लेटर जारी किए गए थे वो आधार सत्यापन के संबंध में जारी किए गए थे, लेकिन ये जो लेटर है वो आप लोग हो सकता है कि ये फाइनल लेटर हो और इसी लेटर के अनुसार आपको जो भी लाभार्थी हैं, यानी poshan tracker App में जितने भी लाभार्थियों का आधार वेरिफिकेशन रहेगा, यानी आपको poshan tracker App में 100% लाभार्थी का आधार सत्यापन कंप्लीट कर लेना है, ताकि आप लोग 1 जनवरी 2023 से आपको जितने भी लाभार्थी हैं उन्हीं के अनुसार आपको पैसा मिल सके। ठीक है, तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण लेटर है, आप लोगों को पूरा लेटर जरूर देख लेना है। तो लेटर में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोगों को आज की इस वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे यदि आप नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के आप लोग ऑल का नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं लेटर में आगे। और देखिए यहाँ पे प्रसंग में महिला एवं बाल विकास मंत्रालय भारत सरकार का पत्रांक भी जारी किया गया था। लिखा गया है, महाशय उपयुक्त प्रासंगिक पत्र के आलोक में कहना है कि महिला एवं बाल विकास मंत्रालय भारत सरकार के पत्र के आलोक में poshan tracker एप्लीकेशन में लाभार्थियों के पंजीकरण एवं आधार सत्यापन के आधार पर ही एसएनपी एवं डब्ल्यूबीएनपी के अंतर्गत अनाज एवं राशि का आवंटन किया जाएगा।
तो यहाँ पे क्लियरली आप लोग देख पाएंगे कि poshan tracker एप्लीकेशन में जितने भी लाभार्थियों का आप लोग पंजीकरण किए रहेंगे और जितने भी लाभार्थियों का अपने आधार सत्यापन किया रहेगा, उन्हीं के अनुसार आपको अनाज एवं राशि आवंटित की जाएगी। इस संदर्भ में पूर्व में भी आप लोगों के लिए इस इस प्रकार से जो दिशा निर्देश हैं वो दिए गए थे, यानी इस प्रकार से जो लेटर जारी किए गए थे उसको यहाँ पे दिखाया गया है कि कब कब इसका लेटर जारी किया गया था। और लिखा गया है यहाँ पे, वर्तमान में poshan tracker एप्लीकेशन में लाभार्थियों के आधार का सत्यापन लगभग 98% हो चुका है। जैसे कि पहले आप लोग देखे होंगे जब आधार सत्यापन का कार्य शुरू किया गया था तो उसके कुछ महीने बाद तक बहुत ही कम आधार सत्यापन हुआ था, लेकिन अब तक यहाँ पे देख पाएंगे कि 98% आंगनबाड़ी सेविकाओं द्वारा जितने भी लाभार्थी हैं उनका आधार सत्यापन हो चुका है। तो ये बहुत ही अच्छी बात है कि आंगनबाड़ी सेविकाएं अपने अपने क्षेत्र के जितने भी लाभार्थी हैं उनका आधार सत्यापन कर ली हैं और जिन्होंने अभी तक नहीं किया है वो जल्द से जल्द अपना आधार सत्यापन पूरा कर ले, ताकि अब इसी के अनुसार आपको 1 जनवरी 2023 से राशि एवं अनाज का वितरण किया जाएगा। लिखा गया है, इस हेतु पुनः छूटे हुए लाभार्थी को सेविका के माध्यम से सूचना उपलब्ध कराना सुनिश्चित कराएं कि सरकार से प्राप्त दिशा निर्देश के आलोक में बिना आधार कार्ड के सत्यापन के भविष्य में योजनाओं का लाभ देना संभव नहीं हो सकेगा। तो यहाँ पे देख पाएंगे कि आधार सत्यापन के बिना ही अगर आप लोग लाभार्थियों का नाम poshan tracker App में रखेंगे तो आगे भविष्य में और भी कोई योजना आती है तो उन योजनाओं का लाभ उनको नहीं मिल पाएगा। इन सेक्टर या केंद्र पर ज़्यादा संख्या में ऐसे मामले हैं वहां संबंधित बाल विकास परियोजना पदाधिकारी या महिला पर्यवेक्षिका स्वयं जाकर लाभार्थी को जागरूक करेंगे। तीसरा जो निर्देश है यहाँ पर लिखा गया है, आधार सत्यापन या त्रुटि निवारण हेतु सेक्टरवार कैंप आयोजित कर इसे सुधार किया जाए। तो अगर आधार में कोई गड़बड़ी या सत्यापन बाकी है तो सेक्टरवार कैंप आयोजित करके इसको सुधारा जाएगा। अतः निर्देश दिया जाता है कि दिनांक एक एक दो हज़ार तेईस के पूर्व पोषक क्षेत्र के सभी छूटे हुए लाभार्थियों को poshan tracker एप्लीकेशन में आधार सत्यापन कराना सुनिश्चित करें, इसे अति आवश्यक समझे। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण लेटर है आप सभी के लिए। तो इस प्रकार से देख सकते हैं कि आप लोगों के लिए एक लेटर जारी किया गया है जिसके अनुसार आप लोगों का जो poshahar का नया नियम है वो 1 जनवरी 2023 से बदल जाएगा। तो जितने भी लाभार्थियों का आधार सत्यापन बाकी है या त्रुटि है उसको आप लोग जल्द से जल्द सुधार कर लें। तो उम्मीद है आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर दीजिएगा ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।